हाय गाइस दोस्तों, my vlog में आप लोगों का स्वागत है और आप लोग my vlog देख रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा पैकिंग जॉब के बारे में। और पैकिंग के जॉब में आप अगर आते हैं काम करने के लिए तो आप कितना कमा सकते हैं और वीज़ा कब निकलता है, इसका कितना पैसा लगता है, वो सब सारा फुल डिटेल्स में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें और वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। ये दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। हाँ दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर दोस्तों नए आए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का घंटी दबा दीजिए ताकि कुछ भी मैं अपने चैनल पर डालूं तो आपके पास आसानी से नोटिफिकेशन चला जाए। तो सबसे पहले ये चीज़ देखिए दोस्तों कि पैकिंग का जॉब आखिर होता क्या है, ये चीज़ मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को। और पैकिंग का जॉब में क्या क्या मतलब पैक करना पड़ता है, फ्रूट्स हो गया, मोबाइल हो गया, घड़ी हो गया, पेन हो गया, ठीक है दोस्तों, जैसे इलेक्ट्रॉनिक का सामान हो गया, जैसे कुछ भी आपको जो भी चीज़ आपको पैक करने के लिए देता है कंपनी में, वो चीज़ आपको पैक करना है सिर्फ। इसमें सैलरी सबसे पहले मैं बता दूं आप लोगों को सैलरी कितना मिलता है। तो देखिए दोस्तों, मलेशिया अगर आप आते हैं पैकिंग जॉब में काम करने के लिए तो आपको जो है बेसिक सैलरी जो है दोस्तों वो आपको पंद्रह सौ Ringit मिलेगा, ठीक है। बेसिक सैलरी आपको सिर्फ पंद्रह सौ Ringit मिलता है काम करने, अगर इसमें अगर आप आते हैं काम करने के लिए तो सिर्फ पंद्रह सौ रुपये आपको बेसिक सैलरी मिलेगा। जुमा हो गया, पब्लिक हॉलीडे हो गया और कुछ एनुअल लीव सब होता है दोस्तों, उस सब में आपको अगर आपको काम करने के लिए बुलाता है, अगर काम करने के लिए अगर आप उस दिन अगर जाते हैं तो जैसे जुमा के दिन अगर आप काम करने के लिए जाते हैं तो दो गुना पैसा मिलेगा। जो भी आपका बेसिक सैलरी एक दिन का मिलता है, जैसे संता अंठावन Ringit के लमसम में मिलता है, तो आपको उसी को दो गुना आपको मिलेगा, ठीक है। अगर पब्लिक हॉलीडे या छुट्टी का दिन, अगर गवर्नमेंट का छुट्टी होता है उस दिन अगर आप जाते हैं काम करने, इसी का तीन गुना मिलता है। जो आपका एक दिन का ड्यूटी का जो होता है दोस्तों बेसिक सैलरी, वो आपको तीन गुना देगा। इसमें रहा बात खाना का, तो खाना का जो है इसमें आपको खुद ही खाना पड़ेगा, कंपनी सब नहीं देता है। कोई भी कंपनी बहुत कम ही मात्रा में ऐसा कंपनी है जो आपको प्रोवाइड करता है, नहीं तो नहीं है ना के बराबर समझिए, ठीक है दोस्तों। तो वो कम खाना में जो आपको तीन सौ Ringit आपको पकड़ लेगा, क्योंकि दोस्तों आप सिटी में रहना पड़ेगा, उसमें आप पैकिंग जॉब में अगर आप काम करते हैं तो आपको सिटी में काम करना पड़ता है, ठीक है। तो उसमें आप अगर काम करते हैं तो आपको तीन सौ Ringit मिनिमम आपको तीन सौ Ringit खर्चा, उसके बाद आप एक्स्ट्रा जितना खर्चा कर सकते हैं आप पे डिपेंड बनता है, तो तीन सौ Ringit मान के चलिए। पैकिंग जॉब में कितना कमा सकते हैं, तो देखिए जैसे पैकिंग का जॉब होता है तो उसमें दोस्तों कभी-कभी जैसे फेस्टिवल सबका सीज़न आता है तो फेस्टिवल में आपको ज़्यादा से ज़्यादा काम भी देता है प्रत्येक कंपनी जो भी होता है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको काम दे, उसमें जुमा के भी दिन दे देगा, पब्लिक हॉलीडे में भी दे देगा और ओटी बराबर देते रहता है। तो इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा कितने बहुत ज़्यादा उठाइएगा दोस्तों तो इसमें मैक्सिमम आप पच्चीस सौ Ringit तक उठा सकते हैं। वैसे अगर जनरल जो है दोस्तों दो हज़ार Ringit तक आप आराम से कमा सकते हैं, क्योंकि जुमा भी देता है, कभी पब्लिक हॉलीडे आते ही रहता है, एक महीना में एक बार या दो बार पब्लिक हॉलीडे आता है तो उसमें आपको काम कराएगा, क्योंकि ज़रूरत होता है बंदा सबको उस दिन काम करने के लिए तो आपको काम करवाता ही है। वीज़ा, वीज़ा इसमें कब निकलता है और कैसे आपको पता चलेगा कि वीज़ा निकला है, तो देखिए दोस्तों जो भी काम अगर आपको अच्छा मिलता है, कोई भी कंपनी, कोई भी रेस्टोरेंट, कोई भी होटल, जो भी काम अच्छा रहता है वो दोस्तों जल्दी वीज़ा सभी जगह फैलता नहीं है, ठीक है। तो वो आप मेरा जो सोल्यूशन है दोस्तों वीज़ा लेने का कि पैकिंग जॉब में जो भी वर्कर आपका नज़दीकी जो काम करता है दोस्तों, जो भी आपका नज़दीक है मलेशिया में काम करता है, उससे आप डायरेक्ट कांटेक्ट करके आप वीज़ा ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता। यहाँ पे ऐसा चलता ही है ज़्यादातर मात्रा मलेशिया में दोस्तों, यही सब चलता है कि अपना जो भी फ्रेंड्स होता है, जो भी नज़दीकी भाई हो, कोई भी हो, उससे आप वीज़ा ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ऐसा ही ऐसा वीज़ा मिल जाता है इसमें। तो बेटर यही होगा कि दोस्तों आप जो भी फ्रेंड्स हो उससे आप बात करते रहिए। अगर दोस्तों एजेंट या ऑफिस के चक्कर में पड़ते हैं तो आपको दोस्तों पैकिंग के नाम पर दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट भी ले लेगा और दोस्तों बहुत दिन तक आपको घुमाएगा। चार से और एच आर से आपको वीज़ा भेज देता है, ऐसा होता है अक्सर। सिर्फ प्लांटेशन लाइन में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता है, लेकिन उसमें भी दोस्तों अगर आप बात करते हैं ना तो उसमें भी हो जाता है वीज़ा, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।